नमस्कार, Creativity with Radha में आप सभी का स्वागत है। हम बेडशीट खरीदते हैं या खुद बनाते हैं तो उसके साथ तो पिलो कवर होती ही है, मैचिंग की भी होती है। पर यदि हम दो पिलो कवर से ज़्यादा चाहें तो उसके लिए हम यदि प्लेन पिलो कवर बना लें तो वो हर बेडशीट के साथ मैच करेगी और अच्छी भी लगेगी। और होलियों का त्योहार आ रहा है तो कलरफुल रंग बिरंगे से हम ऐसे पिलो कवर बना लेंगे तो काफ़ी अच्छी लगेंगी। जैसे देखिए, मैंने प्लेन प्लेन ऐसे पिलो कवर बना ली है। तो इन्हें हम किसी भी बेडशीट के साथ, चाहे प्रिंटेड हो, चाहे प्लेन हो, किसी भी तरह के, किसी भी डिज़ाइन का बेडशीट हो, उसके साथ हम इसे लगा सकते हैं। काफ़ी अच्छा लुक देंगी ये। बस इन कपड़ों में से जो थोड़े थोड़े कतरन्स बचे थे, जो पट्टियाँ बची थी, उन्हीं की छोटी छोटी ऐसे स्ट्रिप मैंने चौकोर करके तिकोना मोड़ के लगा दिया है। ये काफ़ी अच्छी लग रही हैं। तो इन्हें हम किसी भी बेडशीट के साथ मैच करके रख सकते हैं और इन्हें बनाना तो बहुत आसान होता ही है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं, तो बताते हैं कि इसे हम कैसे बनाते हैं।
सबसे पहले हमें जिस पिलो का कवर बनाना है उस पिलो की लंबाई और चौड़ाई नाप लेना है। और देखिए मैंने ये पिलो लिया है, ये कवर के ऊपर से ही मैं नाप रही हूँ। आप कवर निकाल के भी नाप सकते हैं। सत्ताईस इंच इसकी लंबाई है और सत्रह इंच चौड़ाई है, तो इसको मैं एक एक इंच ज़्यादा ले लूँगी मार्जिन और सिलाई के लिए। और देखिए ये मैंने कट पीस के बहुत अच्छे फैब्रिक का कॉटन का कपड़ा लिया है। ये किसी की एक पिलो बनेगी, किसी में दो बनेंगी, इस तरह के कपड़े हैं ये। मैंने पिलो का जो मेजर किया है उसी मेजरमेंट से उसे कट कर लिया है और उसे कट करने के बाद में किसी में से पट्टियाँ बच गई हैं, किसी में छोटे टुकड़े बच गए हैं, उसी में से मैं चौकोर छोटे छोटे टुकड़े इस तरह से एक साइज के कट करके निकाल ले रही हूँ। देखिए बहुत सारे टुकड़े इस तरह से छोटे छोटे चौकोर मैंने काट लिए हैं बचे हुए कपड़ों में से। और अब हम इसको बनाएंगे। इस सारे पिलो कवर को मैंने कट कर लिया है, उसमें से एक कवर उठा लिया और इसको हम बनाते हैं। तो इसमें से ये देखिए दो पीसेस कटी हैं दोनों तरफ की, तो एक पीस को मैं इसमें से हटा दूंगी, अलग कर दूंगी और एक पीस में से जो टुकड़े मैंने छोटे-छोटे काटे हैं उन कतरन को लेकर इस तरह से देखिए एक एक कतरन उठाकर इसे मैं अब फोल्ड करती हूँ। इस तरह से पहले एक फोल्ड ऐसे किया, दूसरा ऐसे किया, तो ये तिकोना सा बन जाता है। तो इसको इस तरह से रखती जाऊंगी। ये देखिए एक लगाया, अब इस तरह से देखिए ग्रीन पीस लिया है, इसको भी ऐसे फोल्ड करके इसको लगा दिया।
फिर ऐसे दूसरे कलर का ले लिया, देखिए येलो कलर का, इसको भी ऐसे फोल्ड करके लगा दिया। ठीक इसी तरह से रेड लगा दिया। बस इसी तरह से मैं सारे ये जो कतरन मैंने बनाए हैं इनको फोल्ड करती जाऊँगी और ऐसे रखकर चारों तरफ़ से सिलाई लगा लूँगी। तो चलिए मैं लगा लेती हूँ सिलाई इसको। देखिए मैंने सिलाई लगा लिया है।
इन छोटे
छोटे छोटे टुकड़ों से कितनी सुंदर Design बनकर तैयार हो गई है। Design तो हम बहुत तरह की बना सकते हैं, पर हमारे पास जिस तरह से कपड़ा बचा है उसी हिसाब से हमें Design तैयार करनी होती है।
अब हम
pillow cover की दूसरी पीस को इस तैयार पीस के ऊपर बिछा लेंगे बराबर से। हम इस तरह से बिछाना है कि सारे जो हमने चारों तरफ़ से ये कलरफुल कंगूरे लगाए हैं ये अंदर आ जाए और ऊपर हम इसे बराबर सेट कर लेंगे। और इस तरफ़ से आधा इंच हम देखिए डबल फोल्ड करके ऐसे सिलाई लगा देंगे। सीधी सिलाई पूरी हम इसे लगा देंगे फोल्ड करके और तीनों तरफ़ हम इस तरह से सिलाई कर लेंगे। और जिस तरफ़ से फोल्ड किया है इधर हमें खुला रखना है। तो चलिए हम सिलाई भी लगा लेते हैं। ये देखिए सिलाई लगा दिया हमने, तीनों तरफ़ से सिलाई लगा दिया और ये देखिए इस तरफ़ से हमने पट्टी फोल्ड करके सिल दिया है और खुला रखा है। अब हम छः इंच लंबी और सत्रह इंच चौड़ी पट्टी ले ली हमने एक और काट के। और ये जो हमने ये छोड़ रखा है खुला हुआ, इसी के ऊपर इस कपड़े को रखते हुए हम सीधी सिलाई लगा देंगे। ये बराबर रख के हमें सिलना है इस तरह से और सीधी सिलाई हम यहाँ से लगा देंगे। दोनों तरफ़ इधर भी बंद कर देंगे। और ये ध्यान रखना है हमें कि जो अंदर ये पीस हमने फोल्ड करके सिला है ये इसमें ना दबे, इसको छोड़कर हमें संभाल कर सिलाई करना है।
क्योंकि
हमें यहीं से पिलो को अंदर करना है, इसलिए हम यहाँ पर खुला रखेंगे। ये देखिए हमने तैयार कर लिया है। हमने pillow cover के तीनों तरफ़ सिलाई लगा दी है और संभाल कर लगाई है कि ये हिस्सा देखिए खुला है, हमने सीधा कर लिया इसे। सीधा करने के बाद कितना सुंदर pillow cover तैयार हो चुका है। और देखिए यहाँ जो हमने ये छः चौड़ी पट्टी लगाई है ये भी कितनी सफ़ाई सिल गई है। तो इस तरह से सारे pillow cover हम तैयार कर लेंगे। pillow cover बनाना बहुत आसान है। देखिए मैं पिलो अंदर डालकर दिखाती हूँ। इस तरह से हम पिलो अंदर करके ये जो हमने छह की पट्टी मोड़ी थी ये इसे कवर कर देंगे। तो इस तरह से pillow cover बहुत आसान तरीके से बनकर रेडी हो जाता है। हम किसी भी Design किस तरह से बना सकते हैं। pillow cover के चारों तरफ़ से हमने ये छोटी छोटी रंग बिरंगी जो तिकोनी पट्टियाँ लगा दी हैं, इस पर अब हम जड़ में सिलाई लगा लेते हैं।
तिकोने कंगूरों की जो Design मैंने बनाया था उसकी जड़ में मशीन लगा लिया है और मैंने एक साड़ी में लेस लगाया था, वो लेस मेरे पास काफ़ी बची हुई थी तो उसको भी मैं लगा देती हूँ। देखिए इसको इस तरह से लगा दिया है और इसके जड़ में भी मशीन लगा ले रही हूँ। तो इस तरह से हम pillow cover अपने मनचाहे Design से बना सकते हैं। मुझे इस तरह से पिलो कवर्स बनाने थे तो मैंने वीडियो शेयर कर दी है और ज़रूरी नहीं है कि हम इस तरह से ही न्यू कपड़े लाकर ही pillow cover बनाएं। हमारे घर में भी बेडशीट वगैरह होती हैं, कुर्तियाँ होती हैं और बहुत से अच्छे अच्छे सुंदर फैब्रिक होते हैं, तो उनसे भी हम pillow cover तैयार कर सकते हैं। ये कलरफुल pillow cover बिल्कुल होली नज़दीक आ रही हैं तो बिल्कुल वही होली वाला लुक दे रही हैं। तो इस तरह से pillow cover आप भी तैयार कर सकते हैं, बहुत आसान तरीका है ये। और यदि मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, बेल आइकन भी प्रेस करिए ताकि मेरी वीडियो आपके पास पहुंचे। हम एक अच्छे से DIY video के साथ फिर मिलते हैं। Thank you.